दोस्तों अगर आप भी paytm में अपना एक नया अकाउंट बनाना चाहते हैं तो यार 2024 में पूरी तरीके से paytm में अकाउंट बनाने का प्रोसेस बदल चुका है, चेंज हो चुका है। अब आपको कैसे अपना paytm में नया अकाउंट क्रिएट करना है, साथ ही साथ में कैसे आपको पैसे ट्रांसफर करने हैं, पैसे रिसीव करने हैं। और सबसे कमाल की बात दोस्तों ये है कि अगर आपके पास atm card नहीं है, डेबिट कार्ड नहीं है, तो आप अपने aadhar card se अपना जो है बैंक अकाउंट को लिंक कर सकते हैं। और साथ ही साथ में अगर आपके पास बैंक खाता भी नहीं है तो आपको कैसे paytm application का यूज करना है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। इसलिए वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके।
सबसे पहले दोस्तों आपको एक काम करना है, जब भी आप YouTube पर हमारे वीडियो को देख रहे होंगे तो आपको सबसे ऊपर यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन खुलकर आ जाएगा और यहाँ पर मैं आपको लिंक दे दूंगा। जैसे आप लिंक पर क्लिक करेंगे उसके बाद paytm app इस तरीके से खुलकर आ जाएगा। अब आपको इसको सबसे पहले इंस्टॉल करना है, यानी कि अपने फोन पर डाउनलोड करना है। अब आप paytm app को ओपन करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर को एंटर करना होगा और मोबाइल नंबर आप उसी को एंटर करेंगे जो आपके बैंक खाते के साथ में लिंक है। और अगर आपके पास बैंक अकाउंट नहीं है तो भी आप paytm का यूज कर पाएंगे। कैसे करना है वो भी मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। हमने अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लिया है, उसके बाद हम प्रोसीड करेंगे। यहाँ पर आपको कुछ परमिशन को अलाउ करना होगा तो आप सभी परमिशन को अलाउ कर देंगे। अब आप यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे, paytm की तरफ से आपके नंबर को यहाँ पर वेरीफाई किया जाएगा और आपके नंबर पर इस तरीके से जो है ओटीपी आ जाएगा और यहाँ पर आप डायरेक्टली paytm app में लॉगिन हो जाएंगे। अब दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना बैंक खाते को लिंक करना होता है इसको यूज़ करने के लिए। और जैसे मैंने आपको बताया कि आपके पास बैंक खाता नहीं है तो अभी आप paytm का यूज़ कर पाएंगे। अभी हम बैंक खाता सबसे पहले लिंक करना सीखेंगे। आपको सबसे ऊपर यहाँ पर एक प्रोफाइल का आइकन नजर आएगा, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको लिंक बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपको यहाँ पर ये ऑप्शन नजर नहीं आता है तो आप यहाँ पर जो है यूपीआई एंड पेमेंट सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा ऐड बैंक अकाउंट, क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर बताना होगा कि आपका कौन से बैंक में खाता है। हमारा Kotak Mahindra Bank में अकाउंट है Zero Balance, तो हम अपना Kotak Mahindra Bank यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेंगे। चाहे तो हम यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं। और अगर आपके पास बैंक खाता नहीं है तो आप दो मिनट में घर बैठे अपना जो है Kotak Mahindra Bank में Zero Balance खाता खुलवा सकते हैं। कैसे ओपन करवाना है इस पर ऑलरेडी मैंने वीडियो बना के रखा हुआ है, अगर आपको देखना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप बाद में उस वीडियो को जरूर देखिएगा। तो चलिए हम यहाँ पर Kotak Mahindra Bank को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। अब आपको अपने बैंक खाते को यहाँ पर वेरीफाई करना होगा और वेरीफाई इसलिए किया जाता है ताकि आपके बैंक खाते के साथ में कोई भी फ्रॉड ना हो, यानी कि कोई भी दूसरा पर्सन जो है आपके अकाउंट को एक्सेस ना कर सके। इसलिए आपको यहाँ पर दो तरीके से वेरीफाई करना होता है। अगर आपके पास atm card है, डेबिट कार्ड है, तो आपको इसको सेलेक्ट करना होगा पहले वाले ऑप्शंस को। अगर आपके पास atm card, debit card नहीं है तो आपको यहाँ पर जो है अपना aadhar card के थ्रू भी आप यहाँ पर जो है अपना यूपीआई को यहाँ पर वेरीफाई कर सकते हैं और अपना बैंक अकाउंट को लिंक कर सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा आपका आधार नंबर आपके बैंक खाते के साथ में लिंक होना चाहिए। तो चलिए फिलहाल हम यहाँ पर जो है अपना डेबिट कार्ड का ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेते हैं। अगर आपको अपने aadhar card se जो है बैंक अकाउंट को लिंक करना है तो कैसे करते हैं, इस पर मैंने पहले से वीडियो बना के रखा हुआ है, उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप बाद में उस वीडियो को जरूर देखिएगा।
तो चलिए हमने डेबिट कार्ड को यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पर हम प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए यहाँ पर नीचे आएंगे और यहाँ पर सिक्स डिजिट का यानी कि छह नंबर जो लास्ट के होते हैं आपके डेबिट कार्ड atm card के, उसे आप यहाँ पर एंटर कर लेंगे अपने atm card के ऊपर देख के। और जो भी एक्सपायरी मंथ और ईयर है आपके atm card के ऊपर लिखा रहेगा, उसको आप देखकर यहाँ पर एंटर कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करना होगा। अब आप यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। अब आपके बैंक की तरफ से आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड, और इस तरीके से यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर इसको ओके करना होगा। अब आपको यहाँ पर छह नंबर का अपना एक नया यूपीआई पिन को क्रिएट करना होगा, बनाना होगा। और याद रखिएगा किसी बैंक में छह नंबर का यूपीआई पिन मांगा जाता है और किसी बैंक में चार नंबर का यूपीआई पिन बनाना होता है, तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। तो चलिए हमने छह नंबर का अपना यूपीआई पिन बना लिया है। और गाइज आपको इसको एक मजबूत सा पिन बनाना है और किसी को भी इसको शेयर बिल्कुल नहीं करेंगे। उसके बाद ओके करेंगे। दोबारा से आपको उसी यूपीआई पिन को दोबारा एंटर करना होगा जो अभी आपने बनाया था। हमने दोबारा एंटर कर लिया है, ओके करेंगे। अब यहाँ पर देखिएगा आपका यहाँ पर बैंक अकाउंट जो है इस तरीके से वेरीफाई हो जाएगा और आपका अकाउंट जो है लिंक हो जाएगा। अगर आप अपने अकाउंट का बैलेंस चेक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर चेक बैलेंस के ऊपर क्लिक करना है और जो भी आपका यूपीआई पिन आपने बनाया था उसको आप यहाँ पर एंटर कर लेंगे। चलिए हमने एंटर कर लिया है, ओके करेंगे और जितना भी आपके अकाउंट का बैलेंस होगा वो आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा। चलिए हम paytm के होम पेज पर आ चुके हैं। अब आपको पेमेंट कैसे करना है तो गाइज यहाँ पर आपको पेमेंट करने के अलग अलग तरीके हैं। सबसे पहला है कि आपको स्कैन एंड पे के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले कैमरे की परमिशन को अलाउ करना होगा और यहाँ पर आपको कैमरे की परमिशन को यहाँ पर ओके करना है। अब गाइज बहुत बार देखा होगा आपने इस तरीके से बहुत सारी दुकानों में या फिर आप जहाँ भी शॉपिंग करने जाते हैं क्यूआर कोड लगा होता है, तो बस आपको इसको यहाँ पर जो है स्कैन करना होता है। स्कैन हो जाने के बाद आपको कितना पैसा ट्रांसफर करना है, मान के चलिए हमें सौ रुपये किसी को ट्रांसफर करना है। क्यों कर रहे हैं आप चाहे तो इस बॉक्स के ऊपर जो है लिख सकते हैं। अब मान के चलिए मुझे मैंने कोई सामान खरीदा तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ शुगर। अब मान के चलो मैंने कोई दो किलो चीनी लिया तो मैंने यहाँ पर एंटर कर लिया है। इसका फ़ायदा ये रहेगा कि फ्यूचर में जब भी मुझे ट्रांजैक्शन चेक करना होगा तो मुझे पता रहेगा कि ये पेमेंट मैंने क्यों किया था। उसके बाद प्रोसीड करेंगे और यहाँ पर पे के ऊपर आप क्लिक करेंगे। अब आपने जो भी यूपीआई पिन अपना बनाया था उसको आप यहाँ पर एंटर कर लेंगे और ओके करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने सौ रुपए का जो है पेमेंट कर लिया है और सक्सेसफुली हमारा पेमेंट जो है ट्रांसफर हो चुका है। इसके अलावा अगर आप किसी अपने फ्रेंड को मोबाइल नंबर पर पैसा भेजना चाहते हैं और उनका paytm account के साथ में बैंक अकाउंट लिंक है तो आप डायरेक्टली उनके मोबाइल नंबर पर पैसा ट्रांसफर करेंगे और उनके बैंक खाते में पैसा जमा हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपके पास रुपी का क्रेडिट कार्ड है तो आप अपने रुपी क्रेडिट कार्ड को यहाँ पर लिंक करके पेमेंट भी कर सकते हैं। और अगर आप किसी को बैंक खाते में पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं तो आपको डायरेक्टली यहाँ पर जो है टू बैंक अकाउंट को सेलेक्ट करना होगा और यहाँ पर जिनको भी आप पैसा भेजना चाहते हैं बैंक अकाउंट में आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा बैंक अकाउंट और यहाँ पर आपको सिंपली उनका अकाउंट नंबर एंटर करना है और यहाँ पर आईएफएससी कोड एंटर करेंगे और उनका बैंक में क्या नाम है ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाएगा। अब आप नीचे आएंगे और यहाँ पर आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पर आपको दोबारा से अकाउंट नंबर चेक करना है कि जिनको भी आप पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं बिल्कुल उनकी डिटेल बिल्कुल सही होना चाहिए। तो ओके है तो बिल्कुल हम प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। अब आप कितना पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं आपको अमाउंट एंटर करना है। तो चलिए हम दस रुपए ट्रांसफर करना चाहते हैं। अगर आप यहाँ पर लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, अदरवाइज इसको छोड़ भी सकते हैं। अब हम यहाँ पर प्रोसीड करेंगे और दोबारा से पे करेंगे। अब हमने जो भी यूपीआई पिन बनाया था उसको हम यहाँ पर एंटर कर लेंगे और ओके करेंगे। अब आप देखिएगा हमारा पेमेंट जो है यहाँ पर सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। इसके अलावा आप जो भी लेन देन करते हैं आपको यहाँ पर जो है बैलेंस और ट्रांजैक्शन की हिस्ट्री आपको यहाँ पर नजर आती है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका जो भी अकाउंट लिंक है आपको नजर आएगा। उसके सामने आपको चेक बैलेंस का ऑप्शन नजर आएगा, आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको यूपीआई पिन अपना जस्ट एंटर करना होगा और उसके बाद ओके करेंगे। अब जो भी आपका अकाउंट का बैलेंस है यहाँ पर आपको नजर आ जाएगा। जो भी आप paytm में लेन देन करते हैं वो आपको नीचे यहाँ पर नजर आएगा और आपने कितना पैसा किसको ट्रांसफर किया है, कितना पैसा आपने रिसीव किया है, सारे की सारी आपको जो है ट्रांजेक्शन हिस्ट्री आपको यहाँ पर नजर आ जाती है। इसके अलावा यहाँ पर आपको paytm पेमेंट बैंक का भी ऑप्शन मिल जाता है और paytm वॉलेट का भी ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा अगर आप रिचार्ज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर मोबाइल रिचार्ज पर क्लिक करना है, अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, प्लान सेलेक्ट करेंगे और पेमेंट करेंगे, आपका रिचार्ज हो जाएगा। उसी तरीके से आप यहाँ पर डीटीएच रिचार्ज, इलेक्ट्रिसिटी बिल और यहाँ पर क्रेडिट कार्ड बिल भी जमा कर सकते हैं और भी यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। इसके अलावा आप paytm को रेफर करके यहाँ पर जो है अर्न भी कर सकते हैं, पैसा भी कमा सकते हैं। और अगर आपको जानना है कि आपके पास क्या ऑफर चल रहा है तो आपको सबसे ऊपर यहाँ पर प्रोफाइल का आइकन नजर आएगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको नजर आएगा रेफर एंड विन। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अभी फिलहाल गाइज यहाँ पर दिखा रहा है कि अभी फिलहाल मेरे फोन नंबर पर जो है कोई भी यहाँ पर रेफर का ऑफर नहीं चल रहा है। अगर आपके नंबर पर कोई भी रेफरल एंड अर्न का ऑफर चलेगा तो आपको यहाँ पर नजर आएगा। आप रेफर करके यहाँ पर जो है अच्छी खासी इनकम भी कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ कि मैंने यहाँ पर किस तरीके से पैसे कमाए हैं। बैलेंस एंड हिस्ट्री के ऊपर मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पर आप देख पाएंगे कि जब यहाँ पर मेरे नंबर पर ऑफर चल रहा था तो मैंने बहुत सारे दोस्तों को रेफर किया था और यहाँ पर paytm की तरफ से मुझे जो है मल्टीपल टाइम जितनी बार मैंने रेफर किया था उतने टाइम मुझे यहाँ पर कैशबैक मिला था। तो इस तरीके से आप paytm का यूज़ कर सकते हैं और यहाँ से रेफर करके पैसे भी कमा सकते हैं।